Importance of Productivity Productivity एक important term है जिसे किसी भी production में उसकी efficiency को measure करने के लिए हम लोग use कर सकते हैं Productivity का बहुत ज़्यादा importance होता है किसी भी production के लिए किसी भी organization में हर organization यह चाहती है कि उसका productivity हाई हो वो अपने productivity को maximize करना चाहती है इसका मतलब यह है क्यों चाहती है कि कम cost में यानि कि cost हमारा काफी कम होना चाहिए यानि minimum cost में एक अच्छी quality की हम product दे सकें market में जिससे company को भी benefit होगी और consumer को भी benefit होगा तो productivity को जो productivity है उसको हम कुछ terms के थुरू समझ सकते हैं कि उसका क्या important है हम मतलब किसी भी organization के लिए उसका क्या importance है हर organization का यह goal होता है कि अपने company को एक branded company बनाना और branded बनाने का मतलब है quality product देनी minimum cost पे क्योंकि अगर cost हाई रखेंगे तो हमारा customer कम हो जाएगा इसलिए हम चाते हैं कि minimum cost में एक अच्छा product हम market में दे सकें तो क्या importance है productivity का अगर हम maximize कर दें utilization को maximize कर दें utilization को किस चीज का resources का resources जासे की example में बताता हूँ अगर एक company में bucket बनानी की machine है एक कोई company है और bucket बनानी की machine है लेट से machine है और यह machine per day इसका maximum efficiency जो है यह 1000 bucket मतलब 1000 bucket per day बना सकती है यह इसका maximum efficiency है तो हमें management को ऐसा रखना पड़ेगा थाकि हम लोग 1000 के approximately bucket का production कर सकें पर डे अगर bucket कम product कम मतलब कि हम लोग develop करें मतलब कम जो है हम लोग produce कर पा रहे हैं यानि कि जो उसका manufacturing है per day लेट से 700 ही है यानि productivity घट गई productivity घट गई क्यों और सब्सक्राइब कि हम लोग machine का efficiency यूज नहीं कर पा रहे है वो machine per day 8 hour work कर सकती है लेकिन हम सिर्फ उसका use कर रहे हैं कितना 5 hour क्यों क्योंकि labor का systematic arrangement नहीं किया हुआ है कौन सा step किसके बाद करना है यह arrange नहीं किया हुआ है तो यह हम लोग कह सकते हैं कि यह जो है maximum utilization नहीं है किसका machine के efficiency का तो हमें maximum utilization करनी पड़ती है ठीक उसी तरह reduction in cost reduction in the cost of raw material हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा ताकि जो raw material है किसी भी चीच को बनानी के लिए raw material की जरुरत होती है जैसे मैंने बताया bucket को अगर बनानी की बात करते हैं तो definitely हमें plastic जो plastic की balls आती है छोटी-छोटी उसका इस्तमाल किया जाता है तो यानि किसका cost क्या होना इसके cost को हमें reduce करना पड़ेगा हमें reduce करना पड़ेगा product का per unit manufacturing cost अगर per unit manufacturing cost अगर हम लोग reduce कर देंगे तो definitely, per unit अगर वो कम कर दिया जाता है तो definitely हमारा productivity बढ़ जाएगा हमारा जो target है वो target हमें मिल जाएगी जैसे कि अगर raw material, अगर per unit cost में, let's say, हर चीज का एक waste होता है, scrap निकलता ही है, scrap हो जाता है, जैसे कि plastic, plastic क्योंकि material बनानी है, अगर उसमें 1 kg plastic input दिया गया, और जो output निकला, वो 800 gram का ही plastic का product निकला, बाकि 200 gram scrap में चला गया, that is what, that is waste, तो हमें करना क्या है, हमें उसे reduce करना है, हमें उस scrap की, जो quantity है, उसे कम करनी, हमें ऐसा technology का इस्तमाल करना है, ताकि scrap कम हो, तो क्या होगा, production ज़्यादा होगा, ठीक है, ठीक इसी तरह, productivity किसी organization की, जो है, growth बताती है, अगर productivity ज़्यादा है, तो उस organization का growth ज़्यादा हो सकता है, यानि वो उसका scope ज़्यादा है, क्यों, क्योंकि अगर हम लोग अच्छे product पेच रहे हैं, कम cost में, और हमारा cost, जो input cost है, वो भी काफी कम है, तो profit हमें ज़्यादा होगी, profit ज़्यादा होगी, तो company का growth definitely होगा, यानि indicate करता है कि growth, जो है company का indicate करता है कि क्या growth होना चाहिए, ठीक इसी तरह, हम लोग देख सकते हैं कि productivity जो है, company का expansion और modernization को भी indicate करता है, यानि कि productivity ज़्यादा है, तो company का expansion हो सकता है, company को हम लोग modern way में उससे cast कर सकते हैं, उसका manufacturing का तरीका को हम लोग बदल सकते हैं, जितना ज़्यादा हमारे पास technical ideas होंगे, जितनी ज़्यादा हमारे पास एक computerized system होगा, किसी भी factory में, तो definitely product का जो manufacturing है, वो fast होगा और कम cost पर होगा, और ये सभी depend करता है किस पे, productivity पे, तो हम लोग कह सकते हैं कि productivity किसी भी company के लिए एक बहुत important role है, यानि कि एक बहुत important role play करती है किसी भी company का production में, तो productivity को बहुत अच्छे से ध्यान देना है company के production पर, ओके, thank you.